Hello everyone, welcome back to our channel Riddhi official zone. तो जैसे कि आप जितने भी स्टूडेंट ccsu से अपने बीएड के लिए अप्लाई कर रखा है और आप सभी जानते हैं कि यहाँ पर आपकी आए दिन डेट शीट चेंज होती जा रही है, तो आज की बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी के लिए। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे कि आपकी आज दोबारा से नोटिफिकेशन अपडेट आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप डेट देख सकते हैं, कल की डेट है, लेकिन अपलोड इन्होंने आज ही आपकी ccsu की वेबसाइट पे हमें देखने को मिला है। तो यहाँ पर फिर से इन लोगों ने आपके जो एग्ज़ाम डेट है उसको चेंज कर दिया है। तो आज की क्लास में मैं आपको बताने वाली हूँ कि पहले आपके bed 1st year की डेट शीट में कौन सी डेट थी, अब आपकी डेट शीट में क्या बदलाव आया है। पूरी वीडियो को एंड तक देखना और आगे क्या दोबारा ये डेट शीट चेंज होने के चांसेस है या नहीं, ये सब कुछ मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास को। और जितने भी स्टूडेंट ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब कर लो ताकि आगे बीएड से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट या इन्फॉर्मेशन आए तो आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलते रहे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि आए दिन यहाँ पर अभी दो बार ऑलरेडी आपकी डेट शीट में बदलाव हमें देखने को मिला है, लेकिन इन लोगों ने आपके फिर से यहाँ पे आप डेट देख सकते हैं, नोटिफिकेशन आपको यहाँ देखने को मिलेगा। इन लोगों ने फिर से एक नई आपकी डेट शीट आपके लिए सामने लेकर के आए हैं। अब मैं सबसे पहले bed 1st year और सेकेंड ईयर दोनों की यहाँ पे बताने वाली हूँ। पहले हम बात करते हैं आपके bed 1st year के स्टूडेंट की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहले जो आपका कंटेम्प्रेरी इंडिया एंड एजुकेशन जो आपका सब्जेक्ट है उसका एग्ज़ाम था आपका ट्वेंटी सिक्स को, यानी 26 जून को था, जो कर कि अब ये बदल करके 21 जुलाई को कर दिया, यानी कि अब आप लोगों को एक महीने का टाइम और दे दिया है। यानी कि पहले जो आपके एग्ज़ाम जून में स्टार्ट होने वाले थे वो जुलाई में कर दिए। जैसे कि आपके लास्ट वाली जो अपडेट शीट थी उसमें मई से आपके एग्ज़ाम होने वाले थे, लेकिन इन्होंने जून से कर दिए। अब दोबारा जो नई डेट शीट आई है इसमें इन लोगों ने कर दिया है कि जुलाई में, यानी कि bed 1st year का जो आप लोगों का एग्ज़ाम है वो 21 जुलाई से स्टार्ट होने वाला है। ठीक है, कंटेम्प्रेरी इंडिया एंड एजुकेशन आपका जो पहला एग्ज़ाम है जिसका टाइमिंग आप 11 बजे से लेकर के सुबह दोपहर के 2 बजे तक, यानी 3 घंटे का समय आपका ये एग्ज़ाम है। उसके बाद दूसरा सब्जेक्ट है आपका लर्निंग टीचिंग एंड असेसमेंट, इसका एग्ज़ाम पहले 28 जून को था, इसकी डेट चेंज करके 24 जुलाई कर दी गई, यानी कि 21 जुलाई के बाद आपकी 24 जुलाई को एग्ज़ाम है, यानी कि बीच में 3 दिन का गैप आपको मिल गया है। नेक्स्ट आपका पेडागॉजी ऑफ सोशल साइंस आपको देखने को मिलेगा। तो जिसके पास सोशल साइंस है या मैथमेटिक्स है, पेडागॉजी ऑफ साइंस है, जिसके पास जो भी है, आप लोगों का एग्ज़ाम पहले 10 तारीख को था, 10 जुलाई को था, इसको बढ़ा करके 26 जुलाई को कर दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका जो इंक्लूसिव एजुकेशन है, इसका एग्ज़ाम आपका 12 जुलाई को था, इसको बढ़ा करके अब जो नई डेट आई डेट शीट आपको देखने को मिलेगी इसमें हो गया आपका 28 जुलाई को। और लास्ट जो आप लोगों का इंट्रोडक्शन टू सेंसरी डिसेबिलिटी, इसका एग्ज़ाम पहले 14 जुलाई को था, अब इसको बढ़ा करके 31 जुलाई कर दिया गया है।
दूसरा जो आपका टाइमिंग है तीन से छः बजे का, टेक्नोलॉजी ऑफ डिसेबिलिटी का एग्ज़ाम यहाँ पर आप देख सकते हो छब्बीस तारीख को है। स्किल बेस्ड ऑप्शनल कोर्स ये अट्ठाईस को कर दिया है। रीडिंग एंड रिफ्लेक्टिंग टेस्ट दस तारीख को, और जिसके बाद drama and art in education है, इनका टाइमिंग दोपहर का एग्ज़ाम का है तीन से छः बजे का। और basic research and basic statistics जो चौदह तारीख को एग्ज़ाम था वो इकतीस को कर दिया है। यानी कि अब बीएड फर्स्ट ईयर के जो स्टूडेंट हैं उनका एग्ज़ाम शुरू होगा आपके कब, इक्कीस जुलाई से, ठीक है। इक्कीस जुलाई से लेकर के आपके इकतीस जुलाई तक का अब आपका एग्ज़ाम है। अब आप सबके माइंड में होगा कि ये क्या डेट शीट आगे भी चेंज हो सकती है। देखो ccsu में जितने लोग करके आ चुके हैं तो अभी सेकंड ईयर में ही है, क्योंकि यहाँ पर जब से ये लोग तीन से चार बार आपकी डेट शीट में बदलाव नहीं लाएंगे इनका काम बनता नहीं है। अब तक तीन बार ऑलरेडी आपकी डेट शीट बदल सकती है, बदल गई है और आगे बढ़ने के भी पूरे पूरे चांसेस हैं, ठीक है। अगर बीच में कोई चीज़ आई, वैसे तो ये कंफर्म होनी चाहिए, लेकिन इस यूनिवर्सिटी का हम कुछ नहीं कह सकते। तो आप लोगों को और लंबा समय मिल चुका अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करने के लिए, तो आप लोग और अच्छे खासे तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। ये तो फर्स्ट ईयर की बात कर ली, अब आगे बढ़ते हैं सेकेंड ईयर की बात करते हैं। आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो शुरू होने वाला था छब्बीस तारीख से, ठीक है। जो आपका फिलोसफिकल जो सब्जेक्ट है वो अब आपका हो गया सत्रह जुलाई से, ठीक है, सत्रह जुलाई, यानी कि सबसे पहला एग्ज़ाम सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स का है, फर्स्ट ईयर का उसके बाद होगा। नेक्स्ट जो आपका सब्जेक्ट था growing up as a learner, उसका एग्ज़ाम था आपका अट्ठाईस जून को, जो कि बढ़ करके अब उन्नीस जुलाई कर दिया गया है, एक दिन का गैप मिला है। फिर आपका pedagogy of physical science, pedagogy of social science, जिसके बाद जो भी सब्जेक्ट है उसका पेपर आपका दस जुलाई को था, जिसको डेट बढ़ा करके अब इक्कीस जुलाई को कर दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है पेडागॉजी ऑफ कंप्यूटर साइंस और पेडागॉजी ऑफ होम साइंस, ये जिसके पास भी है आप लोगों का एग्जाम पहले जो बारह जुलाई को था इसकी डेट बढ़ा करके चौबीस जुलाई को कर दिया गया है। और पेडागॉजी ऑफ इंग्लिश का एग्ज़ाम चौदह जुलाई से हटके अब आपके छब्बीस जुलाई का होगा। आपका टाइमिंग ग्यारह बजे से लेकर के दो बजे का है। वही मैं अगर बात करूँ दोपहर के तीन से छः बजे का, जिनके बाद जेंडर स्कूल एंड सोसाइटी है, उन स्टूडेंट का एग्ज़ाम छब्बीस तारीख से हटा करके अब सत्रह जुलाई को कर दिया गया है। नॉलेज लैंग्वेज और कुरिकुलम जो आपका दोपहर में एग्ज़ाम होने वाला है उसको अट्ठाईस जून से हटा करके उन्नीस जुलाई कर दिया गया है। बाकी जो आपका educational administration, guidance and counselling, environment education, computer education, health physical education और लाइफस्टाइल, आप लोगों ने जो भी सेलेक्ट किया होगा अपने एग्ज़ाम में, इनमें से गाइडिंग एंड काउंसलिंग और आपका इन्वायरमेंट एजुकेशन, जिसने जो भी अपने चॉइस के अकॉर्डिंग किया होगा, आप लोगों का जो एग्ज़ाम दस जुलाई को था इसको बढ़ा करके अब इक्कीस जुलाई कर दिया गया है।
तो ये है आपकी नई डेट शीट। तो यानी कि अब आपको एक महीने का समय और दे दिया गया है। अब आपको लगा कि मजाक, तो बिल्कुल इस यूनिवर्सिटी के साथ आपको ऐसा ही कुछ देखने को मिलेगा। अब आपको एक महीने का और टाइम मिल गया है, तो पूरे चांसेस है कि वैसे तो अब चेंज नहीं होना चाहिए, लेकिन इन लोगों का कुछ नहीं पता रहता। आगे कोई भी चेंजेस अगर होंगे तो उसके लिए मेरे चैनल पे बने रहिए, चैनल सब्सक्राइब कर लो ताकि आगे कोई भी बदलाव आए तो भी आपको देखने को मिले। यहाँ पर आपको डेट शीट तो यहाँ पे इतनी बार बदलाव हो गए, लेकिन जब आपके एग्ज़ाम स्टार्ट होंगे ना तो एग्ज़ाम होते होते भी, ठीक है, मान लो कि आज आपने कोई एक एग्ज़ाम दिया, पता चला कि आपका जो नेक्स्ट एग्ज़ाम होने वाला है उसकी भी वो लोग डेट वहाँ पे बदल देते हैं, तो वो सब भी बदलाव अभी आपको आगे देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। तो वो कुछ भी चेंजेस अगर होंगे उसकी अपडेट अगर पानी है तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लो, और आपके प्रिपरेशन करने के लिए एक महीने का टाइम और है। वैसे तो आप सभी ने ऑलरेडी तैयारी कर ली होगी, लेकिन जिन्होंने नहीं करी है वो और कर सकते हैं, और जो कर चुके हैं उन्हें आप प्रैक्टिस रिवीजन कर सकते हैं। और यहाँ पे BEd first and second year के नोट्स अवेलेबल है, तो जिन्होंने अभी तक परचेज नहीं करा है, जो इंटरेस्टेड है इसको लेने के लिए, अब आपके पास वैसे भी और लंबा समय मिल चुका है तैयारी करने के लिए, तो आप लोग नोट्स ले सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैंने आपका नंबर लिख दिया है, इस नंबर पे आप व्हाट्सएप नंबर के थ्रू नोट्स को यहाँ पे जितनी भी इंफॉर्मेशन है कैसे परचेज कर सकते हैं ये आप कर सकते हैं। फाइल्स भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगी, ठीक है। कोई पीपीटी भी आप में से किसी को बनवानी है वो सब कुछ आपको इस नंबर पे कांटेक्ट करना है, व्हाट्सएप नंबर है, ठीक है। तो यहाँ पर आप सभी को बहुत टाइम मिल गया है, तो जो भी इसमें से इंटरेस्टेड है यहाँ पर आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी मेरे साथ मेरे चैनल पे बने रहिए ताकि आगे कोई भी नई डेट शीट आए या कोई भी इससे रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन आए तो आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलते रहे। तो चलिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो मुझे आप सभी को देनी थी, तो बीएड फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों का मैंने टाइमिंग बता दिया, ठीक है। दोनों की टाइमिंग पहले क्या थी अब क्या है वो सारा कुछ जितने भी यहाँ पर नोटिस में आया था वो सब कुछ मैंने आपके सामने रख दिया है, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.